हेलो दोस्तों, तो आज बात करेंगे इंडिया का नहीं एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट। तो इसके बारे में पूरे डिटेल्स में बताएंगे। तो चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो। तो चलो बताता पूरे डिटेल्स में। तो ये है JEWAR AIRPORT जो कि दिल्ली से सटे नोएडा के पास बनाया जा रहा है, जिसके बारे में बताऊंगा तो दोस्तों आप लोग शौक हो जाओगे, क्योंकि ये जो एयरपोर्ट है दोस्तों इतना बड़ा होने वाला है, इतना बड़ा होने वाला है कि ये इंडिया का नहीं दोस्तों, ये पूरा एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होने वाला है। तो इसका जो दोस्तों बहुत सारे डिटेल्स है वो बताने वाला हूँ वीडियो में आगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना दोस्तों। तो इस JEWAR AIRPORT का जो मेन लोकेशन है दोस्तों, ये नोएडा सिटी से लगभग लगभग तीस किलोमीटर दूर है। लेकिन आप लोगों को तीस किलोमीटर लग रहा है ना, उसका जो दूरी है दोस्तों कोई भी दूरी नहीं है, क्योंकि ये जो है पूरा का पूरा एक्सप्रेस वे का साथ ही बनाया जा रहा है। तो 30 किलोमीटर के जो सेक्शन है वो बहुत ही जल्द आप लोग इजीली पूरा कर सकते हैं। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, इसके बारे में और डिटेल्स में बताते हैं आगे। इस नोएडा के JEWAR AIRPORT का दोस्तों थोड़ा सा हिस्ट्री भी है, क्योंकि ये जो एयरपोर्ट है दोस्तों बहुत पहले ही इसका जो प्रपोजल है वो रख दिया गया था इंडियन गवर्नमेंट के पास, लेकिन वो तब दोस्तों स्टार्ट नहीं हुआ था, जो कि साल दो हज़ार एक, दो हज़ार एक में इसका जो प्रपोजल था फर्स्ट हुआ था, लेकिन काम स्टार्ट नहीं हुआ था। उसके बाद धीरे धीरे दो हज़ार चौदह में हुआ, उसके बाद दो हज़ार अठारह में उसका पूरा का पूरा प्रपोजल क्लियर हो चुका है। और फिलहाल के दिनों में इसका जो काम है बहुत ही तेजी से किया जा रहा है। इस JEWAR AIRPORT का जो काम है फिलहाल के दिनों में जो कंस्ट्रक्शन का काम है बहुत ही जोरों शोरों से चल रहा है। और इसका अंदर दोस्तों टोटल आठ रनवेज होने वाला है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। और फिलहाल के दिनों में जो मेन सिक्स रनवेज का जो काम है वो चल रहा है, क्योंकि ये फर्स्ट प्रपोजल में छः रनवेज बनाए जाएंगे। पैकेज वाइज इसमें जो है काम किया जा रहा है। और इसका जो दोस्तों लेंथ है, फर्स्ट रनवेज का जो काम है अभी जो फिलहाल आप लोगों को काम दिख रहा है पहला रनवेज का, इसका जो लेंथ है आप लोगों को जो दूरी है टोटल जो लेंथ है लगभग लगभग पाँच किलोमीटर का, तो समझ रहे कितना बड़ा होने वाला है। और इसका जो दोस्तों साइज में है तो लगभग चौवालीस मीटर का है, तो इसका चौड़ाई चौवालीस किलोमीटर का है और जिसका लेंथ है पूरा का पूरा एकदम लंबा है वो लगभग लगभग पाँच किलोमीटर का। तो आप लोग समझ रहे कितना बड़ा होने वाला ये एयरपोर्ट का सेक्शन। तो ये जो है दोस्तों बहुत ही हाईटेक फैसिलिटी से लैस होगा। और इस एयरपोर्ट का साथ आप लोगों को मिलने वाला एक्सप्रेसवे, हाईवे और मेट्रो और बहुत सारे फ्यूचर में आने वाले जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तो बनाए जाएंगे ही, क्योंकि इतना बड़ा जब एयरपोर्ट बन रहा है दोस्तों इसमें आने वाले हैं वर्ल्ड वाइड सभी जितने भी पैसेंजर्स हैं, जितने भी फैसिलिटीज़ हैं वो इस जगह में मिलेंगे। तो सभी जितना भी फैसिलिटी वो मिलने वाला है, इसीलिए फ्यूचर के दिनों में आप लोगों को दिख रहा है इसके आसपास अभी इतना खास इंफ्रास्ट्रक्चर है नहीं, लेकिन फिलहाल के दिनों में जो है कुछ नहीं है। लेकिन आगे जाने वाले चार से पाँच सालों के अंदर इस जगह में इतना सारा डेवलप होने वाला है, आप लोग अंदाजे भी नहीं लगा सकते। अभी आप लोग वीडियो देख रहे हो, आप लोग कुछ साल बाद देखना ये वाला वीडियो, तभी पता चलेगा इस जगह में इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा, ये कुछ अनबिलीवेबल ही होगा। तो आप लोग तो देख ही रहे हैं दोस्तों इस जगह में जो है काम बहुत तेज़ी से किया जा रहा है। जैसे कि आप लोग रनवे से भी काम देखे ही हैं, इसके साथ साथ जो मेन बिल्डिंग है, एटीसी टावर है, सबका जो काम है बहुत ही स्पीड से किया जा रहा है। और आप लोगों को सभी चीज़ों का जो निर्माण होते हुए दिख जाएगा वीडियो में। तो जितने भी मेन मेन बिल्डिंग है, ऑफिशियल बिल्डिंग है, सभी के जो काम है फिलहाल के दिनों में पूरा स्पीड से किया जा रहा है। और इस एयरपोर्ट का जो मेन नाम होने वाला दोस्तों नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इसको पूरा दुनिया में पहचाना जाएगा। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, ये जब पूरा का पूरा एयरपोर्ट बन जाएगा, आप लोगों को पता है कितना सारा पैसेंजर को ये हैंडल कर सकता है। सिर्फ एक साल के अंदर 22.5 करोड़ लोगों को ये जो एयरपोर्ट है वो अपना फैसिलिटी दे सकेंगे। तो आप लोग समझ रहे हैं 22.5 करोड़ कितने पैसेंजर होते हैं, तो बहुत सारे पैसेंजरों का इस एयरपोर्ट से आना जाना लगा रहेगा और उनको जो है ईजिली हैंडल भी कर सकेंगे ये एयरपोर्ट। और ये पूरा का पूरा जो कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है, ये जितना भी एयरपोर्ट का रनवेज है, बिल्डिंग्स है, सभी तरह के जो काम है जो किया जा रहा है, इस जगह में जो कंपनी काम कर रहा है वो है दोस्तों टाटा कंस्ट्रक्शन कंपनी। तो समझ रहे दोस्तों, टाटा का नाम पे ही हम लोगों को भरोसा है और टाटा जब बनाएंगे कोई चीज़ तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा ही होने वाला है। तो टाटा कंस्ट्रक्शन कंपनी से जो है ये पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। और दोस्तों इस जगह में जितने भी मेंटेनेंस का काम होगा फ्यूचर में, ये जब एयरपोर्ट बन जाएगा उसके बाद जितना देख रखाव का जो काम है वो करेंगे दोस्तों ज्यूरिक इंटरनेशनल कंपनी, जो कि एक स्विट्जरलैंड कंपनी है, जो कि पूरा का पूरा फ्यूचर के 40 साल इस जगह में जो है अपना सेफ्टी देंगे और पूरा का पूरा जितने फैसिलिटी है उनके द्वारा हैंडल किया जाएगा इस एयरपोर्ट का। तो कोई भी किसी जगह में भी जो एयरपोर्ट बनता है उसके आसपास के जो इलाका है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप होता है। तो इसी के तहत जितने भी आप लोगों ने अगर कहीं भी जगह में देखे होंगे कि फ्यूचर में जितने भी नोएडा के पास अगर और कहीं जैसे कि दिल्ली के आसपास, गुड़गांव के आसपास जितने भी एयरपोर्ट बने थे, तभी जब भी बने थे दोस्तों उसके आसपास का जब इलाका है वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं। तो इसी के तरह दोस्तों नोएडा भी बहुत ही ज़्यादा डेवलप होने वाला है इसके तहत। हालांकि वो खुद भी, भी अभी खुद बहुत ही ज़्यादा डेवलप है, लेकिन कोई बात नहीं, अभी जो है इसके जो काम है बहुत तेज़ी से किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, अभी जो है आप लोगों को मैंने पहले ही बताया कि इसमें अभी एक रनवेज बनाया जा रहा है, क्योंकि जब फ्यूचर में इसमें पैसेंजर आने जाने लगेंगे, जब लागत होगा, जब सभी का ज़रूरत होगा, तब जाके दोस्तों फिर से जो है और नया जो रनवेज है वो बनाए जाएंगे। फिलहाल के दिनों में लेकिन अभी एक ही बनाया जा रहा है। तो जब पैसेंजर का आना जाना लगा रहेगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा जब पैसेंजर का चाप बढ़ने लगेगा दिन पे दिन, तब जाके और भी जो, जो रनवेज है दोस्तों वो बनाए जाएंगे। तो दोस्तों इसी तरह का जो इंडियन रेलवेज और इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत सारे डेवलपमेंट रिलेटेड जो काम का है दोस्तों, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वर्क्स है, सभी वीडियोस है मेरे चैनल पे मिल जाता है आप लोगों को। अगर आप लोग देखना चाहते हो मेरे चैनल पे जाकर विजिट करके देख सकते हो। अगर आप लोगों को देखना चाहते हो तो इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो जुड़ा सभी अपडेट जो है मेरे चैनल पर आप लोगों को मिलेगा, तो दोस्तों चैनल पे विजिट कर सकते हो। और दोस्तों ये वाला अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना और चैनल पे एक कमेंट भी करके जाना इस वीडियो के नीचे, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। चलो मिलते फिर किसी।